Hello everyone, welcome back to my channel. Today we are going to discuss about digestive system. इसकी बेसिक क्या स्ट्रक्चर है, किस तरीके से किस किस के क्वेश्चंस इसमें डेवलप होते हैं। वहाँ से मैंने पेपर को क्लियर करने के लिए, इस टॉपिक को क्लियर करने के लिए आपको क्वेश्चंस डेवलप करिए हैं और पॉइंट्स को डेवलप किया है। अगर आपको समझ में आए, अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक शेयर एंड कमेंट करें। If you want to purchase these notes for TGT, PGT या फिर आप lt grade के लिए नोट्स परचेज करना चाहते हैं तो भी आप मुझे कांटेक्ट कर सकते हैं Telegram पर, जिसकी लिंक मैंने आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रखी है। चलिए स्टार्ट करते हैं पाचन तंत्र के बारे में। जो पाचन तंत्र की जो लंबाई होती है, जो नली होती है, ट्यूब होती है, उसकी लंबाई थर्टी फीट्स होती है, तीस फीट। अगर आप आप सोचेंगे कि एक पर्सन की जो हाइट है वो पाँच फुट, छः फुट, सात फुट होती है, मैक्सिमम आठ फुट हो सकती है, इससे ज़्यादा लंबे लोग देखे नहीं जाते हैं, तो ये तीस फुट की हमारी बॉडी में कैसे हो सकती है? तो ये हमारी बॉडी में कुंडलित यानी कि एक एक घूमे हुए फॉर्म में या फिर एक तरीके से राउंडेड शेप में, कहीं किसी शेप में बहुत छोटी छोटी जगह में ज़्यादा ज़्यादा स्थान को घेरे हुए ये हमारी जो ट्यूब होती है जो कि काफ़ी पतली होती है वो रहती है, इसलिए इसकी हाइट जो है वो थर्टी फीट हो सकती है। नेक्स्ट पॉइंट है हमारा लार ग्रंथियों द्वारा जो लार है वो स्रावित की जाती है, यानी कि जो हमारे मुंह में सलाइवा सीक्रेट होता है जो कि कार्बोहाइड्रेट का इनिशियल digestion स्टार्ट कर देता है हमारी बॉडी में, वो लार ग्रंथियों के द्वारा होता है जो कि आपके मुंह में होता है। तो इसमें से आपका क्वेश्चन आपका दो तीन तरीके से बन जाता है कि जो आपका सलाइवा है वो कहाँ से स्रावित होता है, तो ये मुंह से होता है। मुंह में किन ग्रंथियों से होता है, तो लार ग्रंथियों से होता है। तो सलाइवा आपका किसको डाइजेस्ट करने का काम करता है, तो ये कार्बोहाइड्रेट को डाइजेस्ट करने का काम करता है। जो सलाइवा है वो किसको डाइजेस्ट नहीं करता है, तो फैट और प्रोटीन को नहीं करता है। और आपका सबसे पहला जो मुख्य जो पाचन का अंग है वो कौन सा है, तो मुख है। तो इस तरीके से जो पांच छह क्वेश्चंस जो होते हैं वो आपका मुंह, लार और सलाइवा से डेवलप हो जाते हैं। उसके बाद है जो लार में जो एंजाइम होता है उसका क्या नाम होता है, तो उसका नाम टाइलिन होता है। अगर आप इंग्लिश में पढ़ेंगे तो पी साइलेंट और टाइलिन आगे का जो टर्म है वो पढ़ा जाता है। टाइलिन किस पोषक तत्व को पचाता है, तो ये स्टार्च को या फिर मांड को पचाता है। भोजन का पाचन कहाँ से प्रारंभ होता है, तो ये मुंह से प्रारंभ होता है। दांत कितने प्रकार के होते हैं, ये चार प्रकार के होते हैं, कृंतक, रदनक, अग्रचवर्णक और चवर्णक। ये चार तरीके के आपके दांत पाए जाते हैं, ठीक है। इनको आप अगर प्रीवियस वीडियोस देखी होंगी तो उसमें मैंने इसका फॉर्मूला भी आपको दे रखा है, इंसीजर, सीजर्स, आपका इस तरीके से इसके चार अलग अलग नाम हैं। फिर उसके बाद जो लार ग्रंथियां हैं वो कितनी जोड़ी होती हैं, कितने पेयर्स होते हैं, तो तीन पेयर्स हमारे मुंह में पाए जाते हैं। हमारे मुंह के राइट और लेफ्ट दोनों साइड में ये आपके जोड़ों में पाए जाते हैं, यानी कि एक राइट में एक लेफ्ट में, ऐसे करके तीन आपके जोड़ी पाई जाती हैं, जिसमें आपका एक तो कर्णमूल ग्रंथि होती है, एक हथवाधर ग्रंथि होती है और दूसरी जिह्वाधर ग्रंथि होती है, ठीक है। इस तरीके से तीन जोड़ियों में पाए जाते हैं। अब आती है लार की बारी। तो जो लार है यानी कि जो सलाइवा है वो माड़ को यानी कि आपका जो स्टार्च है उसको माल्टोज में कन्वर्ट करती है, याद रखिएगा, इंपॉर्टेंट पॉइंट है।
इसमें जो अकार्बनिक लवण होते हैं लार में, वो sodium chloride, potassium chloride, lipase, mucin, water and ptyalin पाया जाता है। इसका जो पीएच वैल्यू होती है वो 6.0 से 7.0 होती है, जो कि आपकी उदासीन प्रकृति के अंतर्गत आती है। उसके बाद जो आपका लार है वो एंटीसेप्टिक की तरह भी काम करता है, बैक्टीरिया को अंदर जाने से ये रोकता है। हमारे मुंह में जो बेकार बैक्टीरिया जो जब आ जाते हैं खाने के थ्रू या फिर किसी भी फॉर्म में, तो उनको वहीं पर मारने का काम भी लार करता है। लार स्टार्च को मोल्टोज नामक शर्करा में परिवर्तित कर देता है। और आपने देखा होगा कि आप जो एनिमल्स होते हैं, जैसे कि डॉग है, अगर डॉग, डॉग को कहीं चोट लग जाए तो वो अपनी जीभ के द्वारा चाट कर ही उस चोट को ठीक कर लेता है, क्योंकि उसमें एंटीबैक्टीरियल प्रॉपर्टी होती है लार में, यानी कि उसकी जो थूक होता है उसमें, जिससे कि जो उसकी चोट है वो उसको खुद से ठीक कर सकता है। ये उसके अंदर पॉजिटिव पॉइंट रहता है। नेक्स्ट आपका आता है मुख के बाद ग्रास नली आती है digestive system में। इसमें आपका म्यूकस मेम्ब्रेन का स्तर होता है, ये तीन भागों में विभाजित रहती है, नेसोफेरिंग्स, ओरोफेरिंग्स एंड लेरिंगोफेरिंग्स। देखिए ये तीन जो टर्म है, इसमें से कोई भी एक टर्म दे दिया जाएगा या तीन में कोई और टर्म दे दिया जाएगा और पूछा जाएगा ये किसका भाग है या इनमें से कौन सा ग्रसनी का भाग नहीं है, तो आपको ये तीनों ही टर्म याद रखने हैं कि ये कहाँ के होते हैं। देखिए फेरिंग्स साथ में जुड़ा हुआ है तो आप इमीडिएटली पहचान लेंगे कि ये आपका ग्रसनी से संबंधित है। इसका काम क्या क्या है अब ग्रसनी का, तो ये भोजन को निगलने और आवाज यानी ध्वनि प्रकट करने के लिए, ध्वनि उत्पन्न करने के लिए ये इंपॉर्टेंट होता है। नेक्स्ट आपका आता है फिर आपका ग्रासनली यानी कि इसोफेगस आता है नेक्स्ट पार्ट। इसकी जो लेंथ होती है वो टेन इंचेस और इसके जो व्यास होता है वो एक इंच का होता है। आगे जाकर ये अमाशय के कॉर्डिक भाग में जाकर मिलती है। आपको पता है कि अमाशय तीन भागों में जो में डिवाइडेड होता है, तो सबसे पहला जो पार्ट कॉर्डिक भाग होता है वहां पर ये कनेक्टेड होती है। भोजन को आगे धकेलने और उसको गति प्रदान करने के लिए आपकी मेनली इसोफेगस जरूरी होती है। इस ये जो गति इसमें प्रदान करते हैं, एक तो ये सी शेप की होती है, ठीक है, तो ये भोजन को नीचे ले जाने का काम करती है। जैसे आपने वॉशिंग मशीन का पाइप देखा होगा ड्रेनिंग के लिए जो होता है, तो उसमें कुछ रिंग्स जैसी होती हैं, इन द सेम वे आपका इसोफेगस में होती हैं, जिसमें आपकी पेरिस्टाल पेरिस्टाल्टिक मूवमेंट होता है, यानी कि क्रमानुकंचन की गति होती है, जिसके थ्रू जो भोजन है वो नीचे धकेला जाता है या नीचे पास ऑन कर दिया जाता है। फिर इसोफेगस का जो अपर एंड लोअर पार्ट होता है वो स्फिन स्फिंग स्फिंक्टर मांसपेशी यानी कि स्फिंक्टर मसल्स के द्वारा बंद रहता है। स्फिंक्टर मांसपेशी को क्रिकोकैरिंजियल स्फिंक्टर कहते हैं। ग्रसनी के तीन स्तर होते हैं आपका आउटर मोस्ट जिसे सेरोसा कहते हैं, मिडल वन जिसे हम सब म्यूकोसा कहते हैं, और इनर मोस्ट जो होता है उसे श्लेष्मिक या फिर म्यूकोसा म्यूकोसा कहते हैं। तो ये तीन पार्ट्स में, तीन स्टेजेस में या तीन स्तर में इसको डिवाइड किया जाता है। जो ग्रसनी है, इसोफेगस है, वो केवल भोजन को अमाशय तक पहुंचाने का काम करता है, ना कोई digestion हो रहा है, कुछ भी नहीं हो रहा है। It is a kind of pathway to जो आपके आ, आ, आपका आमाशय है वहाँ तक फ़ूड को स्टमक तक पहुँचाने के लिए। स्टमक नेक्स्ट आपका पार्ट आता है जो कि जे शेप का होता है, इंग्लिश का जो जे अल्फ़ाबेट है उसकी जैसे। आहार नाल का ही सबसे फैला हुआ भाग होता है, मतलब सबसे ज़्यादा जो चौड़ा और फैला हुआ भाग है वो आपका आमाशय होता है। डायफ्राम के ठीक नीचे बाईं ओर उदर गुहा में होता है। स्थिति को याद रखिएगा, ये आपसे पूछी जाती है। फिर इसके तीन क्षेत्र होते हैं, जैसे कि मैंने आपको पहले थोड़ी देर पहले बताया था कि कार्डिक, पैलोरिक और फंडिक। फंडिक लास्ट वन है, कार्डिक वो है जहाँ पर आपका इसोफेगस कनेक्ट होता है और बीच का जो भाग होता है वो पाइलोरिक स्टमक पार्ट होता है। तो इसके ये तीन क्षेत्र हो गए। अमाशय में अगर बात करें कौन कौन सा डाइजेस्टिव एंजाइम या जूस निकलता है, तो ये म्यूकोसा स्तर से स्रावित होते हैं। इसमें रंगहीन खट्टा तरल पदार्थ होता है। देखिए यहाँ से आपका जो फॉर्म है बॉडी आपके फ़ूड को डाइजेस्ट करने के लिए वो एसिडिक हो जाएगा। इससे पहले जो मुँह था वो आपका वहाँ पर आपका एल्कलाइन फॉर्म में आपका फ़ूड जो है वो डाइजेस्ट हो रहा था। अब एसिड फॉर्म में आ जाएगा क्योंकि यहाँ की जो आपका पीएच लेवल आ जाएगा वो 0.2 से 0.4 क्योंकि HCl आ जाएगा यहाँ पर, तो इसलिए आपका जो पीएच लेवल है वो डाउन हो रहा है और इसलिए आपके जो खट्टापन है वो आपके डाइजेस्टिव जूसेस में आ जाएगा। इसमें पेप्सिन, रेनिन और लाइपेज एंजाइम होते हैं, ये अम्लीय होते हैं। देखिए मैंने अभी आपसे थोड़ी देर पहले यही समझा रही थी क्योंकि HCl है इसमें हाइड्रोक्लोरिक एसिड, तो ये अम्लीय हो जाता है, मतलब अमाशय जो है वो वो बाय नेचर एसिडिक होता है और जो आपका इससे ऊपर का पार्ट होता है वो आपका एल्कलाइन होता है। तो इसका पीएच वैल्यू 0.9 से 1.5 तक होती है। अगर हम इसकी स्ट्रक्चर की या कॉम्पोजिशन की बात करें आमाशय रस की, तो इसमें देखिए 97 परसेंट तो वाटर है, हाइड्रोक्लोरिक एसिड 0.2 परसेंट है, रेनिन और पेप्सिन आपका 1.6 परसेंट है। याद रखिएगा कि आमाशय रस में कौन कौन से केमिकल पाए जाते हैं, तो रेनिन और पेप्सिन है आपका, ठीक है, याद रखिएगा hydrochloric acid, rennin and pepsin. और अगर खनिज लवणों की बात करें तो इसमें लोहा, मैग्नीशियम, कैल्शियम आदि पाए जाते हैं जो 0.7 परसेंट होते हैं। अब इसके अगर फंक्शंस की बात करें हम कि आमाशय जो है हमारा जो जे शेप का है, जो सबसे ज्यादा स्थान घेरता है, जो तीन पार्ट्स में डिवाइडेड है, जो कि आपके एसिडिक नेचर का होता है, सॉरी एल्कलाइन नेचर नहीं नहीं एसिडिक नेचर का होता है, अम्लीय व्यवहार रखता है। उसके कार्य क्या क्या हैं, ये आपके पेप्सिन नामक एंजाइम को HCl के साथ में मिलकर प्रोटीन के कणों में छोटा छोटा तोड़ देता है, घुलनशील प्रोटीन के कणों को पेप्टोन और पेप्टियोसिस में चेंज कर देता है। याद रखिएगा पेप्टोने पेप्टोन पेप्टोन और आपका पेप्टियोसिस कहाँ कन्वर्ट हो रहे हैं और किस एंजाइम के कारण हो रहे हैं, यही आपका बेसिकली पूछा जाता है और कुछ बाहर से नहीं आता है अलग से।
रेनिन दूध को जमा देता है, जिससे दूध का प्रोटीन कैसिनोजन और कैसीन में बदल जाता है। अगर आपसे पूछा जाए कि दूध को जमाने के लिए कौन सा एंजाइम काम करता है तो आपका रेनिन काम करता है। कैसीन का पाचन पेप्सिन के थ्रू होता है, ठीक है? बिल्कुल क्लियरली सारे पॉइंट्स मैंने अलग अलग लिखे हुए हैं ताकि आपको याद रहे, कोई कंफ्यूजन ना हो, कोई कंफ्यूजन हो तो आप कमेंट सेक्शन में पूछिए, कोई कंफ्यूजन हो तो आप Telegram पर पूछिए, बट कॉन्सेप्ट को क्लियर रखिए, ठीक है? गैस्ट्रिक जूस जो है वो आपका भोजन के माध्यम को अम्लीय बनाता है और एंटीसेप्टिक की तरह काम करता है। इन केस कोई बैक्टीरिया, कोई वायरस आपकी बॉडी में अगर प्रवेश कर चुका है तो gastric juice will help to kill that bacteria and virus. Gastric juice में रक्त निर्माण फैक्टर यानी कि कैसले एंट्रिंसिक फैक्टर पाया जाता है। नया टर्म है, इजीली याद हो जाएगा अगर दो तीन बार पढ़ेंगे तो। कैसले एंट्रिंसिक फैक्टर पाया जाता है जो कि आपके रक्त निर्माण के लिए इंपॉर्टेंट होता है। ये फैक्टर आपका विटामिन बी ट्वेल्व यानी कि साइनोकोबालामिन के एब्जॉर्प्शन के लिए इंपॉर्टेंट होता है या फिर आवश्यक होता है। इस तरह जो आपका विटामिन बी ट्वेल्व है लिवर में जाकर जमा हो जाता है और बोन मैरो में जाकर आपके ब्लड के निर्माण के लिए उद्दीपन का काम करता है। अब आप पूछेंगे कि आपका ये जो गैस्ट गैस्ट्रिक जूस है वो किस तरीके से रक्त का निर्माण करेगा, तो आपको ये प्रोसेस भी पता चल गई। भोजन में अम्लीयता हो जाने की वजह से टायलिन का जो प्रभाव है वो आपका स्टमक तक आते आते नष्ट हो जाता है, यानी कि यहाँ पर डीएक्टिवेट हो जाता है हमारा टायलिन और यहाँ पर एक्टिवेट हो जाता है एच और आपका रेनिन और आपका और आपका कौन सा था, आपका रेनिन और पेप्सिन, ये आपके एक्टिवेट हो जाते हैं यहाँ पर और ये पेप्सिनोजन को पेप्सिन नामक एंजाइम में चेंज कर देते हैं। अब अमाशय के क्या कार्य हैं? भोजन को इकट्ठा करके रखने का काम है इसका। अमाशय में से निकला एच सी एल रोगाणुओं और जीवाणुओं को मार देता है और एंटीसेप्टिक की तरह हमारी बॉडी में ये काम करता है, ठीक है। फिर है अंशतः प्रोटीन और वसा का पाचन करता है, मतलब अंशतः यानी कि थोड़े फॉर्म में, कंप्लीट हंड्रेड परसेंट digestion नहीं हो रहा है आपका स्टमक में, बल्कि अंशतः यानी कि थोड़ा सा digestion स्टार्ट हो जाता है। एब्जॉर्प्शन का भी काम करता है, ग्लूकोज, वाटर, अल्कोहल, कई प्रकार की दवाएं वगैरह बनाने के लिए ये हेल्पफुल होता है। आकर्षक एवं और दवाइयों का भी एब्जॉर्प्शन करता है, सॉरी बनाने के लिए नहीं बल्कि दवाइयों के एब्जॉर्प्शन में भी हेल्पफुल होता है। जैसे कि आपको हेडेक हो रहा है या आपको कोई प्रॉब्लम हो रही है तो उसके लिए जो आप दवाई लेंगे तो वो आपकी स्टमक में एब्जॉर्ब हो जाती है जो इफेक्ट करना शुरू कर देती है और आपकी जो पेन है उसको रिलीज करना, रिलीफ देना उसमें हेल्प करती है। आकर्षक एवं स्वादिष्ट भोजन को देखते ही मुंह में मनुष्य को भूख लगने लगती है, क्योंकि अमाशय तुरंत ही भोजन को देखकर अमाशय रस को स्रावित कर देता है, जिससे कि आपको भूख लगने लगती है, आपको हंगर फील होता है। छोटी आंत या लघु आंत, अब आता है स्मॉल इंटेस्टाइन, इसकी लंबाई 22 फीट होती है। देखिए टर्म कंप्लीट जो आपका digestive track था उसकी लंबाई 30 फीट थी, जिसमें से 22 फीट आपकी छोटी आंत की होती है। नाम छोटी आंत है लेकिन लंबा सबसे ज्यादा है।
तीन भाग होते हैं इसके भी, इसको भी तीन पार्ट्स में डिवाइड किया जाता है, जैसे कि आपका आमाशय को तीन पार्ट्स में डिवाइड किया गया था। नाम क्या क्या थे कमेंट सेक्शन में बताइएगा, आपका इससे रिवीजन हो जाएगा, आपको याद भी हो जाएगा। तो छोटी आंत के हैं आपका डिओडेनम, जियोजिनम और इलियम, तीनों ही आपके इंपॉर्टेंट नाम है। आपके पूछे जाते हैं कि जियोजिनम किस पार्ट, digestive track के किस पार्ट में आता है या फिर किसका नाम है। तो आपका जो डिओडेनम है वो छोटी टेढ़ा भाग होता है, जियोजिनम आपका बीच का भाग होता है और इलियम जो होता है वो अंत का जो शेष भाग होता है वो होता है, ठीक है। फिर उसके बाद आपका आता है छोटी आंत की आंतरिक संरचना आपकी चार लेयर से होती है, सेरोसा, मांसपेशी, अर्ध श्लेष्मिक और आपका श्लेष्मिक। तो सेरोसा मेनली क्वेश्चन आपका सेरोसा से आता है कि सेरोसा किस पार्ट, किसके रचना में हेल्पफुल है, तो छोटी आंत के में। बाकी आप मांसपेशी, अर्ध श्लेष्मिक और श्लेष्मिक परत भी याद रखेंगे, ठीक है, तो क्योंकि कुछ भी क्वेश्चन कभी भी पूछ लिया जाता है तो हम एक डिपेंडेंट नहीं हो सकते हैं एक पॉइंट पर। उसके बाद है आपका पैनक्रिएटिक सिक्रिएशन, जिसका पीएच लेवल 7.1 टू 8.2 होता है। ये क्लोम रस को सीक्रिएट करता है, जिसे हम हिंदी में क्लोम रस कह सकते हैं। क्लोम रस में कई एंजाइम्स होते हैं, जैसे कि आपका एमाइलेज, मॉल्टेज, सुक्रेज, ट्रिप्टोजन और काइमोट्रिप्टोजन और आपका लाइपेज। क्लोम से निकलने वाला जो एंजाइम है स्टार्च और डेक्सट्रीन पर क्रिया करके मोल्टोज नामक शर्करा में बदल देता है। देखिए आपका जो पहले digestion हो रहा था मुख में, वो भी आपका एल्कलाइन मोड में हो रहा था। एल्कलाइन मोड में होने के साथ में वो कार्बोहाइड्रेट को डाइजेस्ट कर रहा था, ठीक है। अगेन यहाँ पर जो आपका अब कार्बोहाइड्रेट का digestion होगा तो वो एल्कलाइन मोड में होगा, स्टार्च और डेक्सट्रीन पर क्रिया करके मोल्टोज में ये चेंज कर देगा जो हमारा बचा हुआ कार्बोहाइड्रेट है। छोटी आंत प्रोटीन भोजन पचाकर ट्रिप्टोजन नामक एंजाइम क्रियाशील होकर ट्रिप्सिन में बदल जाता है और प्रोटीन पेप्टाइड और एम अमीनो एसिड्स में चेंज हो जाती है। अब वसा के पाचन की बात करें तो लाइपेज एंजाइम होता है, बाइल एंड इंटरेस्टिक इंटेस्टाइनल जूस के साथ में मिलकर फैट का जो आपका स्पोनिफिकेशन कर उसको छोटे छोटे अणुओं में फैटी एसिड्स और ग्लिसरीन में चेंज कर दिया जाता है। देखिए स्पोनिफिकेशन की प्रोसेस कहाँ होती है, फैट में होती है, याद रखिएगा ये टर्म। पचे भोजन का अवशोषण कहाँ होता है, वैलीज में, अंकुरों में होता है। कॉमन क्वेश्चन है, यूजुअली आपसे ये पूछ लिया जाता है। फिर आता है आपका आंत्र रस का नाम और उनके कार्य, मतलब name and the function of intestinal juice. कौन कौन सा आपका वर्क करता है जूस और आपका क्या काम है उसका। सबसे पहले इसमें आपका जो आंत्र रस को कसक एंट्राइकस भी कहते हैं, इसमें आपका निम्नलिखित एंजाइम होते हैं, पेप्टिडेज होता है, पेप्टिडेज ये प्रोटीन प्रोटीन के पेप्टोन पर कार्य कर कर अमीनो एसिड में चेंज करता है, ठीक है। प्रोटीन के पेप्टोन पर वर्क करेगा पेप्टिडेज और अमीनो एसिड्स में चेंज कर देगा। मॉल्टोज, मॉल्टेज जो है वो आपका ग्लूकोज में चेंज करता है। मॉल्टोज को मॉल्टेज जो नामक एंजाइम होता है वो ग्लूकोज में चेंज करता है। सुक्रेज जो है सुक्रोज को, सुक्रोज पर सुक्रेज वर्क करता है, ग्लूकोज और फ्रक्टोज में डिवाइड कर देता है। लाइपेज जो है वो आपका फैट पर वर्क करता है, फैटी एसिड और ग्लिसरॉल में ये चेंज कर देता है with the help of saponification, यानी कि साबुनीकरण की प्रक्रिया के द्वारा। फिर उसके बाद आता है आपका लैक्टोज, जो आपका दूध की शर्करा लैक्टेज है उसको कन्वर्ट करता है लैक्टोज और गैलेक्टोज में। फिर है आपका एंट्रोकाइनेज। एंट्रोकाइनेज या ट्रिप्टोजन पर कार्य करता है और उसे ट्रिप्सिन में बदल देता है, यह क्रिया एंजाइम को सक्रिय बना देता है। ट्रिप्टोजन एंट्रोकाइनेज की प्रेजेंस में ट्रिप, ट्रिप्सिन में चेंज हो जाता है। फिर उसके बाद हम बात करें नेक्स्ट हमारे डाइजेस्टिव ऑर्गन की, तो वह आपका लिवर है। ये शरीर की सबसे बड़ी ग्रंथि है, रंग भूरा, लाल और चॉकलेटी होता है और दो भाग में डिवाइड होता है, दायां और बायां। दायां भाग बाएं भाग की अपेक्षा पांच गुना ज्यादा भारी होता है, फाइव टाइम्स ज्यादा वेट होता है। इसका वजन एक स्वस्थ नौजवान व्यक्ति में डेढ़ किलोग्राम होता है। इंपॉर्टेंट पॉइंट है जो पूछा जाता है। यकृत पिंडकों का बना हुआ होता है ये। इन पिंडकों को यानी कि लोब्स को ग्लिसन्स कैप्सूल कहते हैं। ये पिंडक यकृत कोशिकाओं यानी कि हेपेटिक सेल्स के बने होते हैं। बहुत ही इंपॉर्टेंट पॉइंट है आपका हेपेटिक सेल्स, लोब्यूल्स। और तीसरा आपका फाइव टाइम भारी है, पांच किलो वजन है। ये आपके इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं यकृत से संबंधित। इसका कार्य क्या, कार्य क्या क्या है, तो ये कार्बोस के चयापचय में जरूरी है, प्रोटीन के में, अमीनो अम्ल के संश्लेषण में, वसा का बीटा ऑक्सीकरण करने के लिए, कीटोन के निर्माण के लिए, हेपारिन, एंटीबॉडीज एंड एंटीटॉक्सिन्स के निर्माण के लिए भी बहुत ही इंपॉर्टेंट होता है आपका यकृत। लोहे तांबे के कणों का संग्रह यकृत कोशिकाओं द्वारा होता है। ये प्लाज्मा प्रोटीन, प्रोथ्रोम्बिन और आपका फाइब्रिनोजन का निर्माण करता है और उसको संचय करता है। विभिन्न प्रकार के पाचक एंजाइम का स्रावण करता है। विटामिन ए का संश्लेषण कैरोटीन द्वारा करता है और vitamin B twelve, B six, K और डी तथा फॉलिक एसिड को संग्रह करता है। पित्त का निर्माण और स्राव करता है। भ्रूणावस्था में यकृत द्वारा आरबीसी का निर्माण भी आपका यकृत के द्वारा होता है। आंत में उपस्थित कई प्रकार के जीवाणुओं का विनाश करता है और फैट का स्टोरेज करता है। डिसऑर्डर्स की अगर हम बात करें digestive track में, तो आपके कॉन्स्टिपेशन है, डायरिया है, नोजिया है, वॉमिटिंग है, इंडाइजेशन है, एनोरेक्सिया है, हार्ट बर्न है और आपका गैस्ट्रोएंटराइटिस नामक आपकी प्रॉब्लम्स देखने को इसमें मिलती हैं। तो इस तरीके से आपका जो भी digestive track से रिलेटेड जो भी इंपॉर्टेंट पॉइंट्स है जो आपके यूजुअली पूछे जाते हैं या पूछे जा सकते हैं, वो मैंने यहाँ कवर करने की कोशिश की है। स्टिल अगर आपको कोई कंफ्यूजन है, आप कुछ जानना चाहते हैं तो आप कमेंट सेक्शन में पूछ लीजिएगा, मैं आपको वहाँ बता दूंगी। नहीं तो एक न्यू वीडियो digestive track क्योंकि बहुत इंपॉर्टेंट है, काफ़ी क्वेश्चन आते हैं, चाहे टीजीटी हो, पीजीटी हो, lt grade हो, सभी में, तो आप इसको जरूर अच्छे से तैयार कीजिएगा। वीडियो अच्छी लगी तो लाइक शेयर एंड कमेंट करें। If you want to purchase these notes you can contact me on Telegram. Thank you for watching my video and have a good day. Bye bye.